हलो दोस्तो आपका यूट्यूब चैनल आलिंगान में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो जैसे कि आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि वारंटी और गरंटी में क्या अंतर होता है और वारंटी और गरंटी में क्या फर्क होता है इसके बारे में जानेंगे और इसके बारे में हमाद बिश्टार्द जानेंगे कि वारंटी और गरंटी में क्या फर्क होता है तो जैसे कि दोस्तों आप किसी भी सौप में कोई समान लेने जाते होंगे तो वहाँ पास दुकानदार बोलता है कि इसमें इतने मंत की वरंटी है इसमें इतने मंत की गारंटी है तो दोस्तो वरंटी और गारंटी में बहुत जादा फर्क होता है कि यह समझ लिजे कि आपको वरंटी और गारंटी में फर्क नहीं जान पाएंगे तो आपको आगे चल वारंटी जादा देती हैं तो इसके लिए हम लोग आज जान लेते हैं कि वारंटी और गरंटी में क्या फर्क होता है तो दोस्तों पहले हम बात करते हैं वारंटी की दोस्तों वारंटी वो होती है जैसे कि आप कोई समान खरीदते हैं किसी तरीके का आपने कोई समान खरीदा और उस समान को अभी कभी जैसे कि उसमें 12 मंद की वरांटी दी गई है तो उसमें आपको क्या है कि अगर समान खराब हो जाता है तो आपको उसमें से एक कार्ड दिया जाता है आप वो कार्ड दिखा करके जो दुकंदार होता है वो आपके समान को रिपेयर करके आपको फिर स आपको नया नहीं देगा दोस्तों यह होती है वरंटी का काम काम होता है और गारंटी में यह होता है तो यह सब्सक्राइब रहन दोस्तों लेते हैं को एकि 12 मंत की व Hier कैसे उम हर चीज में 12 मंत की होती बहुत बढ़े प्रांट होते हैं तो ऊप 24 मंत 25 की भी वारंटी जाती है और जिस चीज में न होती है जैसे आपका कोई TV खराब हो गया जैसे TV में Aपकी गारंटी है तो अगर आप टीबी को लेके जाएंगे अगर उसको तो वो दुकंदार बेशक क्या करेगा कि आपका बिल देखके आपके टीबी को इस्चेंज कर देगा वो पुरानी टीबी आपकी रख लेगा और नई टीबी आपको दे देगा तो ये टाकत होती है गारंटी की वारंटी पे बिल्कुल ऐसा नहीं होता है आप जो लेके जाएंगे उसी समान को आपको रिपेयर करके दे दिया जाएगा इस पे कोई भी इंटरवेस नहीं किया जाएगा जो समान उस पे लगेगा उसका कुछ कुछ लोग तो उसका चार्ज भी लेते हैं बहुत सारे ब्रंड और बहुत से लोग नहीं लेते हैं तो दोस्तों जैसे कि आज आज आप लोग जान गए होंगे कि वारंटी और गरंटी में क्या फरक होता है दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो